नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड सरकार किसानों के दो लाख तक के ऋण माफ करेगी। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने नेपाल हाउस स्थित सभागार में राज्य स्तरीय बैंकर समिति के पदाधिकारियों के साथ केसीसी लोन समेत कृषि कार्य के लिए किसानों द्वारा लिए गए ऋण की माफी योजना को लेकर बैठक की। बैठक में उन्होंने कहा है कि किसानों के दो लाख रुपए तक के लोन माफ किए जाएंगे। इसके लिए उन्होंने सभी बैंकों से प्रस्ताव प्रस्तुत करने को कहा है। 31 मार्च 2020 तक किसानों द्वारा लिया गया पचास हजार से लेकर दो लाख तक के ऋण को वन टाइम सेटलमेंट के माध्यम से माफ किए जाएंगे। इसके लिए सभी बैंकों से प्रस्ताव आमंत्रित किया गया है। मंत्री बादल ने बैठक में बताया है कि राज्य सरकार ने अपने वायदे के मुताबिक ऐसे किसानों को राहत दी है जो बैंक ऋण की वजह से चिंताग्रस्त रहते थे। राज्य के करीब चार लाख तिहत्तर हजार से ज़्यादा किसानों के पचास हजार रुपये तक के ऋण माफ किए जा चुके हैं। इस मद में सरकार द्वारा उन्नीस सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि बैंकों को दी गई। विदित हो कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में सरकार ने किसानों को राहत देने के मकसद से पचास हजार रुपये तक की राशि के ऋण को माफ करने की घोषणा की थी। कल्पना सोरेन होंगी झारखंड की डिप्टी सीएम। झारखंड में मंत्रिमंडल विस्तार के संभावना के बीच पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन को उप मुख्यमंत्री बनाने की मांग उठ रही है। खास बात यह है कि यह मांग झारखंड मुक्ति मोर्चा की बजाय उसकी सहयोगी कांग्रेस पार्टी की तरफ से आई है। जामताड़ा से कांग्रेस के विधायक इरफान अंसारी ने यह मांग उठाई है। उनका कहना है कि इससे बेहतर संदेश जाएगा। इरफान के मुताबिक कल्पना सोरेन ने लोकसभा चुनाव में गठबंधन को शानदार जीत दिलाई है। उन्होंने अपनी मेहनत और प्रतिभा के बल पर अलग मुकाम हासिल किया है। उन्हें डिप्टी सीएम बनाने का बेहतर संदेश भी जाएगा। इससे आगामी विधानसभा चुनाव में भी गठबंधन को लाभ होगा। उन्होंने यह भी कहा है कि कल्पना सोरेन आसानी से इस पद को हासिल कर चुकी है। वे गांडे से विधानसभा के लिए निर्वाचित हो चुकी है। हालांकि इस मांग पर सत्तारूढ़ झामुमो की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। झारखंड में लू से आठ की मौत, पारा 40 के पार। झारखंड में गर्मी की तपिश रुकने का नाम नहीं ले रही है। शुक्रवार को भी झारखंड के 20 जिलों में तापमान 40 डिग्री से ऊपर रहा। मौसम विभाग के अनुसार पलामू, गढ़वा और आसपास में अगले 24 घंटे के दौरान भी हीट वेव का ऑरेंज अलर्ट और राज्य के शेष भागों में हीट वेव का येलो अलर्ट जारी किया गया है। पलामू का तापमान 45.2 डिग्री रहा है। वहीं रांची का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि संताल परगना के जिलों समेत राज्य के कुछ हिस्सों में मौसम में बादल की संभावना है। वहीं रांची का न्यूनतम तापमान भी 27.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अधिकतम सामान्य से 5 डिग्री और न्यूनतम सामान्य से 3 डिग्री अधिक होने से रांची में रात में गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रही। इधर भीषण गर्मी के कारण राज्य में मौत का सिलसिला भी जारी है। पिछले 24 घंटे के दौरान लू से राज्य में आठ लोगों की मौत हो गई है।
Jharkhand में नवंबर तक एक लाख कुआँ बनाने का निर्देश। Jharkhand राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में पानी संकट और सिंचाई समस्या को देखते हुए मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने निर्देश जारी किया है। उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि 15 नवंबर तक राज्य में एक लाख कुआँ का निर्माण करें। यह निर्देश उन्होंने ग्रामीण विकास विभाग को दिया है। सीएम ने बिरसा सिंचाई कूप संवर्धन योजना के काम में तेजी लाने का निर्देश दिया है। सीएम ने बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत पौधे लगाने के साथ उसके रख रखाव एवं संरक्षण की पूरी व्यवस्था भी करने को कहा है। ग्रामीण विकास विभाग अंतर्गत पीएम आवास की लंबित चौंतीस हजार योजनाओं को भी पूरा करने का टारगेट दिया है। Jharkhand में ट्रेन हादसा, आग की अफवाह के भगदड़ में चार की मौत। Jharkhand में एक दर्दनाक ट्रेन हादसा सामने आया है। यहाँ के धनबाद रेल मंडल के बरवाडीह बरकाकाना रेलखंड के कुमंडी स्टेशन पर शुक्रवार रात करीब आठ बजे रेल हादसे में चार लोगों की मौत हो गई। वहीं दर्जन भर लोगों के घायल होने की सूचना है। घटना के बाद रेलवे के वरीय अधिकारी घटनास्थल की ओर रवाना हो गए। घटना के बारे में मिली जानकारी के अनुसार कुमंडी स्टेशन पर अप लाइन में रांची सासाराम इंटरसिटी एक्सप्रेस खड़ी थी। इसी दौरान किसी ने अफवाह फैला दी कि ट्रेन में आग लग गई, जिससे वहां अफरा तफरी मच गई। ट्रेन में बैठी सवारी इधर उधर भागने लगे। वहीं इसी दौरान डाउन लाइन से एक मालगाड़ी गुजर रही थी, जिसकी चपेट में आने से चार यात्रियों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं दर्जन भर से ऊपर लोग घायल हो गए। मृतकों में एक महिला और तीन पुरुष शामिल हैं। घटना रात आठ बजे की है। पीजीटी और डिप्लोमा स्तरीय परीक्षा का परिणाम जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने शुक्रवार को स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के तहत हिंदी, संस्कृत, अर्थशास्त्र और इतिहास विषय का परिणाम जारी कर दिया है। यह परिणाम मनोज वर्मा एवं अन्य बनाम Jharkhand सरकार एवं अन्य मामलों में Jharkhand उच्च न्यायालय की ओर से पारित अंतरिम आदेश के आलोक में प्रकाशित किया गया है। इसके अंतर्गत की गई कोई भी नियुक्ति न्यायालय के अंतरिम आदेश से प्रभावित होगा। इन विषयों के अंतर्गत अधियाचित शेष रिक्तियों के विरुद्ध परीक्षा फल का प्रकाशन अगले चरण में प्रमाण पत्रों की जांच के बाद किया जाएगा। वहीं Jharkhand डिप्लोमा स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का परिणाम भी शुक्रवार को Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने जारी किया है। आयोग द्वारा पदवार जारी किए गए परिणाम में खान निरीक्षक के चार, स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर के नौ, पाइपलाइन इंस्पेक्टर के दो, कनीय अभियंता के 107 और मोटर यान निरीक्षक के 40 अभ्यर्थियों ने सफलता पाई है। कई पद रिक्त रखे गए हैं। वहीं परिणाम जारी करते हुए आयोग ने कहा है कि सदर थाना में दर्ज प्राथमिकी के आधार पर यदि कोई सफल अभ्यर्थी चार्जशीट होता है तो उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। देवघर व जामताड़ा से गुजरेगी छह लेन सड़क। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने भारत माला प्रोजेक्ट के तहत रक्सौल हल्दिया छह लेन एक्सप्रेसवे के डीपीआर की मंजूरी दे दी है। रक्सौल हल्दिया एक्सप्रेसवे देवघर तथा जामताड़ा होकर गुजरेगा व पश्चिम बंगाल के हल्दिया पोर्ट तक जाएगी।
बता दें, देवघर में पैंसठ किलोमीटर व जामताड़ा में पचास किलोमीटर छह लेन सड़क बनेगी। यह एक्सप्रेसवे तैयार हो जाने पर देवघर से पटना व कोलकाता का सफर मात्र तीन घंटे में पूरा होगा। इस योजना की कुल लागत लगभग साठ हजार करोड़ होगी। नेपाल के सीमा रक्सौल से हल्दिया तक यह सड़क सात सौ उन्नीस किलोमीटर होगी। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने डीपीआर की मंजूरी दिए जाने के बाद National Highway Authority of India के चेयरमैन को कैबिनेट में प्रस्ताव भेजने के लिए तैयारी शुरू करने का निर्देश दिया है। चतरा से टीएसपीसी के एरिया और सब जोनल कमांडर सहित तीन गिरफ्तार। चतरा पुलिस ने टीएसपीसी के तीन उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें पलामू जिला मनातू थाना क्षेत्र के कर्मा गांव निवासी एरिया कमांडर मनोज गांझू उर्फ सुरेंद्र उर्फ इरफान, वहीं लवालंग थाना क्षेत्र के हुंटरू गांव के सब जोनल कमांडर महेंद्र गांझू उर्फ पाल्टा व हंटरगंज थाना क्षेत्र के गोड़कली के छोटू भूया उर्फ पंडित उर्फ बाबा शामिल हैं। उग्रवादियों के पास से एक इंसास लोडेड राइफल, तीन मैगजीन, एक सौ इकसठ राउंड जिंदा कारतूस, एक लोडेड एसएलआर, दो मैगनीज, एक सौ चौंसठ राउंड जिंदा गोली, एक ए के सैंतालीस का मैगजीन व तीस राउंड जिंदा गोली बरामद किया गया। यह जानकारी एसपी विकास कुमार पांडे ने शुक्रवार को समाहरणालय स्थित अपने कार्यालय कक्ष में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। सरांडा की 500 महिलाओं में 70 प्रतिशत के जननांग में सूजन। Jharkhand को सर्वाइकल कैंसर से मुक्त कराने का अभियान सरांडा पहुंच चुका है। जननी सुरक्षा अभियान के तहत शुक्रवार को गुआ में 500 से अधिक आदिवासी महिलाओं की जांच की गई, जिसमें 70 फीसदी के जननांग में सूजन पाया गया। दस महिलाओं में सर्वाइकल प्री कैंसर के लक्षण मिले हैं। आश्चर्य की बात यह रही है कि अविवाहित आदिवासी लड़कियों में भी सर्वाइकल प्री कैंसर के लक्षण मिले हैं। सर्वाइकल प्री कैंसर के लक्षण वाली महिलाओं को तत्काल क्रायो चिकित्सा के जरिए प्री कैंसर से मुक्त किया गया। वहीं जननांग में सूजन के पीड़ित महिलाओं को इसकी दवा दी गई। इस मेगा कैंप में वाया और विल्ली पॉजिटिव दस महिलाएं मिली हैं। इन्हें कैंप स्थल पर ही कोल्पोस्कोप गाइडेड क्रायो ट्रीटमेंट देकर सर्वाइकल प्री कैंसर से मुक्त कर दिया गया है। मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना के लंबित आवेदनों का निपटारा का निर्देश। Jharkhand के मंत्री दीपक बिरुआ ने कहा है कि मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है, इसमें किसी तरह की लापरवाही नहीं करे। लंबित आवेदनों का निपटारा निर्धारित समय पर करे ताकि युवाओं के रोजगार का मार्ग प्रशस्त हो सके। इस दौरान उन्होंने निर्देश दिया है कि साइकिल वितरण का कार्य भी निर्धारित समय पर पूरा करे। इसके साथ ही छात्रों को समय पर छात्रवृत्ति मिले। शुक्रवार के वे रांची स्थित अपने आवासीय कार्यालय में आदिवासी कल्याण आयुक्त अजय नाथ झा को निर्देश दे रहे थे।
राज्य में बनाएंगे डबल इंजन की सरकार, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश कार्यालय में शुक्रवार को केंद्रीय बाल एवं महिला विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी और रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ का स्वागत कार्यक्रम आयोजित किया गया। दोनों नेता केंद्र में मंत्री बनने के बाद पहली बार रांची पहुंचे थे। भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण के बाद प्रदेश कार्यालय पहुंची अन्नपूर्णा देवी और संजय सेठ ने लोकसभा में एनडीए गठबंधन की सरकार बनाने के बाद इसी साल होने वाले विधानसभा चुनाव में भी जीत का दावा किया है। कार्यक्रम में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि Jharkhand में डबल इंजन की सरकार बनानी है। उन्होंने राज्य को मंत्रिपरिषद में पर्याप्त प्रतिनिधित्व देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय नेतृत्व का आभार जताया है। राज्य कर्मियों के स्वास्थ्य बीमा का टेंडर रद्द, नए सिरे से हुआ जारी। राज्य सरकार के पदाधिकारियों, कर्मियों, पेंशनरों आदि के स्वास्थ्य बीमा को लेकर बीमा कंपनी के चयन के लिए पूर्व में निकाला गया टेंडर रद्द कर दिया गया है। स्वास्थ्य विभाग ने पुराने टेंडर को रद्द करते हुए अब नए सिरे से टेंडर आमंत्रित किया है। स्वास्थ्य विभाग ने इस वर्ष की शुरुआत में ही बीमा कंपनी के चयन के लिए टेंडर आमंत्रित किया था। बता दें, पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा के लिए टेंडर भरने वाली कंपनियों में दो कंपनियां टेक्निकल बिड में चयनित हुई थी। बताया जा रहा है कि दो ही कंपनियों के तकनीकी बिड में योग्य पाए जाने के कारण इसका फाइनेंशियल बिल्ड नहीं खुला। इस पर वित्त विभाग से भी परामर्श लिया गया था। दो ही कंपनियों के तकनीकी बिड में योग्य पाए जाने के आधार पर नए सिरे से टेंडर आमंत्रित करने का निर्णय लिया गया। बताते चले कि बीमा कंपनी का चयन तीन वर्ष के लिए ही होना है। सीएम को जगन्नाथपुर रथ यात्रा के लिए मिला निमंत्रण। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को ऐतिहासिक जगन्नाथपुर रथ यात्रा महोत्सव को लेकर निमंत्रण दिया गया। सीएम के सरकारी आवास में जगन्नाथपुर मंदिर धुरवा रांची के प्रथम सेवक सह मंदिर न्यास समिति के सदस्य ठाकुर सुधांशु नाथ शाहदेव एवं सेवक अमरदीप कौशल ने मुख्यमंत्री से मिलकर उन्हें न्योता दिया है। गौरतलब है कि भगवान जगन्नाथ जी की रथ यात्रा आषाढ़ शुक्ल द्वितीय को शुरू होती है और इसका समापन दसवीं तिथि को होता है। इस साल राजधानी रांची में जगन्नाथ रथ यात्रा सात जुलाई 2024 को शुरू होगी और इसी समाप्ति 16 जुलाई 2024 को होगी। बिजली संकट के खिलाफ भाजपाइयों ने जीएम कार्यालय घेरा। धनबाद में बिजली की लचर व्यवस्था से आक्रोशित भाजपाइयों ने शुक्रवार को बिजली विभाग के खिलाफ हल्ला बोल दिया है। विधायक राज सिन्हा के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने बिजली विभाग के जीएम कार्यालय का घेराव किया है। हाथों में तख्तियां लिए सैकड़ों कार्यकर्ता व स्थानीय लोग गोल्फ ग्राउंड से जुलूस की शक्ल में सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए जीएम कार्यालय पहुंचे और जोरदार प्रदर्शन किया गया। लगभग एक घंटे तक जीएम कार्यालय के समक्ष धरना प्रदर्शन किया। जीएम अशोक कुमार सिन्हा ने बिजली की स्थिति में जल्द सुधार का भरोसा दिया है। इसके बाद आंदोलन समाप्त हो गया है।
एमआरपी से ज़्यादा रेट पर शराब बेचने वालों की खैर नहीं। उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग में गुरुवार को विभागीय सचिव मुकेश कुमार ने विभाग में तैनात राज्य के सभी इंस्पेक्टर, दरोगा व जमादार के साथ बैठक की। उन्होंने कहा है कि शराब की बिक्री में कहीं भी अनियमितता में कनीय अफसरों की संलिप्तता अगर मिली तो उनका निलंबन तय है। ऐसे अधिकारियों के विरुद्ध बर्खास्तगी तक की कार्रवाई होगी। सचिव आईएएस मुकेश कुमार ने कहा है कि राज्य में कहीं भी अवैध शराब बनाई जा रही हो या फिर मिलावटी शराब तैयार की जा रही हो, उसे हर हाल में रोका जाए। साथ ही ऐसा काम करने वालों के खिलाफ कानूनी सम्मत कार्रवाई की जाए। वहीं राज्य में एमआरपी से अधिक कीमत पर शराब की बिक्री की शिकायत पर उत्पाद सचिव नाराज रहे। उन्होंने इस पर कड़ा रुख अपनाया और कहा है कि इसे हर हाल में रोके। अगर पता चला कि इसमें विभागीय अधिकारियों की मिली भगत है तो वैसे अधिकारी निलंबित होंगे और उनके विरुद्ध बर्खास्तगी तक की कार्रवाई होगी। धन्यवाद।